Hello everyone, welcome back to my channel. तो गुड आफ्टरनून। तो यहाँ मैं बैठ के बना रही हूँ रंगोली, क्योंकि आप सब जानते हैं आज है चौदह तारीख और आज क्या खास है सबको पता है। जी हाँ, दिवाली। तो सभी को हैप्पी दिवाली। तो यहाँ पे मैं बैठ के रंगोली बना रही तो इस वक्त शाम के तीन बज रहे हैं, तो मैंने सोचा फटाफट से रंगोली बना लेते हैं। बाकी खीर बनाने के लिए मैंने चावल भिगो के रखा है, सारा प्रिपरेशन मैंने खाने की कर दी है। और इधर साइड मैं बना रही हूँ रंगोली, उधर साइड जो पीछे साइड है ना, वहाँ मेरी ननद बना रही है रंगोली। तो बिना रंगोली की दिवाली मुझे लगता है अधूरा ही रहता है। तो सरकारी क्वार्टर इस तरीके से पास पास सबका कमरा रहता है। तो छोटी सी ही रंगोली यहाँ पे बना रही हूँ, लेकिन थोड़ी, क्योंकि बड़ी रंगोली नहीं बना सकते, सबका आना जाना, दो मंजिला ऊपर सब यहीं से आते जाते और बगल बगल सबका कमरा है, कमरे से निकलना। तो यहीं पे मैंने छोटी सी रंगोली बनाई है। तो फटाफट मेरी रंगोली बन के हो गई रेडी। इतना रंगोली बनाने में मुझे एक घंटा लग गया था। तो यहाँ पे रंगोली बनाया है, जैसे आता है वैसे, ट्रेंड नहीं हूँ लेकिन सिंपल तरीके से मैंने बनाया है। तो आ जाते हैं किचन में और यहाँ पे मैं, जी हाँ, भगोने में खीर मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो सबसे पहले आपको दो चम्मच डालना है उसमें घी, और उसके बाद चावल को मैंने यहाँ पे मिक्सी में दरदरा पीस लिया था, मतलब वो ना ज़्यादा महीन ना ज़्यादा टाइट। उसके बाद इसको हम लोग भूज देंगे चावल को घी में डाल के, और उसके तुरंत बाद पाँच मिनट बाद आपको गर्म दूध डाल देना है। यहाँ एक लीटर मैंने दूध डाला है। दूसरी तरफ मैं दिखाती हूँ कि मेरी ननंद यहाँ पे पीछे साइड बना रही है रंगोली, और उधर रिद्धि की भी रंगोली चल रही है। दोनों लोगों में कंपटीशन चल रहा है। रिद्धि कह रही है मेरी रंगोली बुआ से अच्छी होगी। देखिए रिद्धि खुद से बना। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे दही लिया है, लगभग आधा लीटर दही, उसमें थोड़ा सा पानी मिला के इस तरीके से फेंट लेंगे। और हमने यहाँ पे एक कटोरी बूंदी लिया हुआ है, मार्केट से बनी हुई जो बूंदी नहीं मिलती है वो वाला। तो यहाँ पे हम ये बूंदी डाल देंगे फटाफट से, क्योंकि यहाँ मैं बना रही हूँ, जी हाँ, बूंदी का रायता। तो बूंदी मिलाने के बाद इसमें सिंपल तरीके से आपको जीरा पाउडर मिला देना है और काला नमक। तो यहाँ पे मैं बहुत सिंपल तरीके वाले बूंदी बना रही हूँ, और बूंदी की मात्रा मैंने ज़्यादा रखा है क्योंकि हमारे घर में सबको ज़्यादा बूंदी रायता पसंद है, कम बूंदी वाला नहीं। तो लगभग एक कटोरी बूंदी डाला है हमने। और इसमें आप, जी हाँ, लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा पसंद है, चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ क्योंकि रिद्धि टुकटुक को भी खाना है और लोगों का भी फेवरेट है, और मुझे भी बूंदी का रायता इस तरीके से बहुत पसंद है। तो रायता बनाने के बाद यहाँ पे मैंने दिए धुल के रखे थे शाम के दिए जलाने के लिए ना, तो उसको धुलना पड़ता है, नहीं तो तेल ज़्यादा सूखता है। तो नए दिए थे, उसको मैंने थोड़ी देर दो से तीन मिनट मैंने पानी में छोड़ा हुआ था, उसके बाद धुल के यहाँ पे मैं लगा दे रही हूँ सारे दिए।
तो इधर मेरी ननंद की रंगोली हो गई है रेडी और रिद्धि की भी रंगोली बन के हो गई रेडी। आप लोग कमेंट करके बताइएगा दोनों में से किसकी रंगोली ज़्यादा अच्छी है। तो हम आ जाते हैं वापस किचन में और यहाँ पे दूध बॉयल होने लगा है जो चावल के साथ मैंने मिलाया था। अब इसमें हम लोग डालेंगे जी हाँ मेवा, कुछ काजू बादाम। उसके बाद इसमें स्वाद अनुसार आपको चीनी मिला देना है और इसको अच्छे से चला लेना है। लास्ट में उतारने से पाँच मिनट पहले आपको इसमें इलायची पाउडर मिला देना है। आधे घंटे में आपका खीर बन के हो जाता है रेडी। तो एक तरफ खाना भी बन रहा था, दूसरी तरफ इधर मैं आ गई हूँ जिधर हमें शाम को पूजा करना है नीचे साइड, तो वहीं मैं डेकोरेट कर रही हूँ। तो ये गेंदा वाले जो आर्टिफिशियल फूल नहीं आते वो मैंने लिया था, पैंतीस पैंतीस रुपये में दो लड़ी मिल गई थी। तो इसका मैं मंदिर लुक दे रही हूँ। और यहाँ पे जो टेबल लिया गया था स्टडी टेबल रिद्धि के लिए, वही मैंने लगाया है। तो इस तरीके से इस पार्ट को मैं डेकोरेट कर रही हूँ शाम की पूजा के लिए।
इधर वापस आ जाते हैं किचन में। तो यहाँ पे कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों के तेल डाले हैं, जीरा डाला है और लहसुन मिर्ची का तड़का दिया है। तो यहाँ पे सूरन का जी हाँ चोखा बना रही हूँ, भरता जो बोलते हैं। इसके बाद इसी तेल में आपको एक चम्मच हल्दी डालनी है छोटी वाली चम्मच से, और एक चम्मच धनिया पाउडर आपको ऐड करना है। इसी के साथ आपको इसमें ऐड करना है एवरेस्ट मीट मसाला जो आता है ना, आप उसमें एक चम्मच मीट मसाला भी ऐड कर देंगे। उसके बाद अच्छे से इस मसाले को हमें भुनना है। तो सूरन का जो चोखा होता है या सूरन की सब्ज़ी होती है, दिवाली के दिन खाना शुभ माना जाता है। बचपन से ऐसे हम लोग करते आ रहे हैं, तो ये चीज़ें रहती है ना। आप लोग खाते हैं कि नहीं सूरन का चोखा या सब्ज़ी आपके यहाँ बनता है कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे सूरन को छील के उबाल के रख दिए थे। जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें यही सूरन हम लोग मिला देंगे और अच्छे से इसको चलाएंगे ताकि मसाला और सूरन आपस में अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो सरसों की मात्रा थोड़ा आपको ज़्यादा देना है ताकि स्वाद दोगुना बढ़ जाए। जीरे के साथ आप यहाँ पे सौंफ भी डाल दीजिएगा तो स्वाद दोगुना बढ़ जाएगा। हमारे पास सौंफ नहीं था इसलिए नहीं डाले। इसके बाद स्वाद अनुसार नमक डालना है इसमें, फिर इसको अच्छे से हमें चलाना है। वैसे सूरन का भरता कई लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, तो ये हम बना रहे हैं, आप लोग भी ट्राई करिए इस तरीके से बना के और बताइएगा कैसा लगेगा खाने में।
इसके बाद कुछ नहीं करना है, लास्ट में आपको धनिया का एक पेड़ लेना है, काट के इसमें मिला देना है अच्छे से और उसके बाद आपको फिर से चला लेना है। आपका ये भरता सूरन का हो जाएगा रेडी। बहुत यम्मी लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। अगर थोड़ा सा खट्टा पसंद है तो नींबू भी ऐड कर सकते हैं ऊपर से, ठीक है।
Hello everyone, welcome back to my channel. तो इस वक्त शाम हो गई है और इधर चल रही है पूजे की तैयारी। सब लोग हो गए हैं रेडी। ये तो हम भी हो गए हैं रेडी और पूजे की तैयारी चल रही है। और वो वाला लुक देखिए ऐसे सजाया है मैंने कुछ, और मेरी ननद भी हो गई है रेडी। खुशबू कहाँ हो? तो यहाँ पे मैं बैठ जाती हूँ। सबसे पहले मैं बोलूँगी कि सभी को दिल से हैप्पी दिवाली। आप लोग कैसे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप कैसे मना रहे हैं दिवाली, क्या कुछ कर रहे हैं खास, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फटाफट से ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और लग जाते हैं पूजे में, क्योंकि अब पूजे का टाइम हो रहा है। और यहाँ पे मेरी ननद भी हो गई है रेडी, मैं दिखाती हूँ आपको। ये
ये है मेरी ननन। तो ननन भी हो गई है रेडी तो चलिए फटाफट से लग जाते हैं पूजे में। आप भी शामिल हो जाइए गणेश लक्ष्मी जी की पूजे में। तो मैं स्टैंड में लगा देती हूँ कैमरा और मैं दिखाती हूँ कि हम किस तरीके से करते हैं गणेश लक्ष्मी जी की पूजा। ओके, ये वाली जो मैंने साड़ी पहनी हुई है, ये मेरे पिछले करवा चौथ की साड़ी है, वही मैंने पहना हुआ है। इस बार दिवाली पे कोई शॉपिंग नहीं किया है हमने और बच्चे भी कोई नए कपड़े नहीं लिए हैं क्योंकि अभी हाल ही में कपड़े नहीं लिए थे तो सबने वही टुक टुक बस नया पहनी है। रिद्धि का भी ये फ्रॉक रखा हुआ था, बच्चों का फ्रॉक रखा रह जाता है ना, कभी जल्दी पहनते नहीं है तो यही सब फेस्टिवल होता है जिसमें पहना सकते हैं। तो रिद्धि भी पहनी हुई है और हस्बैंड जी। तो चलिए आप लोग बताइएगा कैसे लग रही हूँ मैं। फटाफट से जल्दी जल्दी फटाक वाला रेडी वाला मतलब जो हड़बड़ वाला मेकअप नहीं होता है वही वाला मैंने मेकअप किया है। तो चलिए।
यहाँ पे मैं तैयार हो गई थी बट चूड़ी पहनना मैं भूल गई थी तो वही चूड़ी यहाँ पे पहन रही थी। हो जाती छोटी मोटी गलती। तो आ जाते हैं पूजा की यहाँ पे सारी तैयारी हो गई है। तो इक्कीस इक्यावन ऐसे दिए जलाए जाते हैं तो यहाँ पे उस तरीके से हमने दिया लगाया है और दो गणेश लक्ष्मी जी का दिया है और अलग से पाँच दिया मान के रखा जाता है देवी देवताओं के नाम से। और यहाँ पे लाल कपड़ा बिछा दिया और कुछ इस तरीके से सजाया है ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पे गणेश लक्ष्मी जी की स्थापना करते हैं और हनुमान जी की मूर्ति एक खरीदते हैं अलग से और उनके कपड़े हो गए, उनकी मालाएँ जो होती नहीं है, मोती वाली वो लेते हैं, उसको रखते हैं। तो कमल का जो फूल होता है दो लेते हैं, उस पर एक पे गणेश जी को स्थापित करते हैं और दूसरे पे लक्ष्मी जी को स्थापित करते हैं। तो इतनी चीज़ें पूजे की सामग्री होनी चाहिए। देखिए सबके यहाँ अलग अलग तरीके से पूजा होता है, हमारा हम लोग कैसे करते हैं वो मैं आपसे यहाँ बता रही हूँ। इसके बाद आपको एक पान लेना है और एक सुपारी लेना है, स्थापित करना है, ठीक है, चढ़ाया जाता है, शुभ माना जाता है। उसके बाद एक कलसा लेना है, उसमें आपको आम का पल्लू और ऊपर एक कटोरी में चावल भर के उसके ऊपर घी का दीपक जलाना है। तो इस तरीके से इतना करना रहता है। पीढ़ा आप लगाइए, उस पर गणेश लक्ष्मी जी की स्थापना करिए, हनुमान जी को रखिए। तीनों मूर्तियाँ नहीं रखी जाती है और जो पुरानी मूर्ति होती है उसको जो अलग साइड रख देते हैं। जो बच्चे घर बनाए रहते हैं ना, उसी में वो मूर्ति ले जाके बच्चे अपने तरीके से पूजा करते हैं। इस तरीके से होता है। और इसके बाद आपको कलसा रेडी करना है। बाकी आपने फल, फ्रूट, मिठाई और जो मीठे में नहीं होता है, हाथी घोड़ा डिजाइन हम लोग बोलते हैं, चीनी का जो बना रहता है, गट्टे, लाई, लावा, ये सब आपको एक साइड रख देना है। और आपको खीर और पूड़ी खाना जो आपने बनाया है बिना लहसुन प्याज वाले, वो आप यहाँ पे चढ़ा सकते हैं। लेकिन लक्ष्मी माता को प्रिय खीर रहता है तो यहाँ मैंने खीर और पूड़ी का भोग लगाने के लिए भी रखा हुआ है। इसके साथ मिठाई वगैरह हो गया और हमने जो चांदी का सिक्का लिया था और आपके पास जो भी चांदी की चीज़ें हों, पैसे हों, वो सब चढ़ाया जाता है यहाँ पे। तो इस तरीके से किया जाता है। और आपने जो घर के, मैंने यहाँ मंदिर के सामने जो दिए लगाए हैं वो घर के दरवाजे पे रखा जाता है, वही दिया उठा करके। और जो दो दीपक रहता है बड़ा बड़ा एक गणेश और एक लक्ष्मी जी के नाम का दीपक, वो पूरी रात इसी तरीके से अखंड ज्योत के रूप में जलता रहता है। तो यहाँ पे मेरे पति चढ़ा रहे थे फूल माला और मैं उनका हाथ इस तरीके से पकड़ के कहते हैं ना, पत्नी का हाथ इस तरह से होने से दोनों एक ही रूप होते हैं तो इस तरीके से आप पूजा कर सकते हैं, क्योंकि रिद्धि नहीं हट रही थी। बच्चे भी होते हैं ना, मम्मी पापा को नहीं छोड़ते तो यहाँ पे सारी चीज़ें हमने चढ़ा दी है, सब चीज़ कर दिया है, भोग वगैरह लगा दिया है। तो अब हम लोग करेंगे गणेश लक्ष्मी माता की आरती।
वासनी तुम।
तो गणेश जी और लक्ष्मी जी की जब आरती करते हैं तो पारी पारा जितने सदस्य सब थाली लेकर के उसी आरती में करते रहते हैं। तो इस तरीके से हमने किया गणेश लक्ष्मी जी की पूजा।
तो पूजा वगैरह हो गई और ये है दीपक। तो ये है मेरी दीपक की थाली। तो ये मैंने सजा ली है दीपक और ये दरवाजे पे रखा जाता है। पूजा पाठ हो गई है वहाँ पे। तो चलिए फटाफट से इसको दरवाजे दरवाजे दीपक रख देते हैं।
तो यहाँ पे मेरी बिटिया रानी ने अपने मंदिर में जो घर बनाया था बुआ के साथ मिलके, वहाँ पे पूजा की है। तो जो पुराना गणेश लक्ष्मी जी की मूर्ति और हनुमान जी की थी, वो यहाँ पे ला करके उनको मिठाई वगैरह भोग लगा के दीपक वगैरह जलाया है।
तो ये यहाँ पे हम लोग आए मंदिर साइड गए थे पूजा करने के लिए तो बीच में पीपल देव पड़ते हैं, जहाँ पे हर शनिवार को मैं दीपक जलाती हूँ यहीं पे। तो वहाँ मैंने दिया जलाया और फिर चलते हैं मंदिर की तरफ़। तो बीच में आपको ये ग्राउंड दिख रहा है, ये मेरे पुलिस लाइन का ग्राउंड है। इतना दीपों से जगमगा रहा था, इतना सुंदर लग रहा था। तो मैं पास में नहीं गई थी क्योंकि मैं मंदिर के लिए आई हुई थी। तो दूर से इतनी तेज़ रोशनी पड़ रही थी दीपों का और इस तरीके से दीप जल रहे थे जैसे सारा अंधकार दूर हो गया और इतना सुंदर लग रहा था। तो मैंने कहा आप लोगों को भी मैं दिखा देती हूँ।
तो मैं आ गई हूँ पुलिस लाइन के ये मंदिर है हमारा यहाँ पे दीप वगैरह जलाने के लिए तो पूजा पाठ करने के लिए। तो हर साल दिवाली पे यहाँ पे सभी जितनी भी महिलाएँ रहती हैं मंदिर पे आती हैं दीपक जलाने के लिए। तो आपके साथ मैंने ये वीडियो शेयर किया हुआ है कई बार अपने व्लॉग में। यहाँ पे शाम के वक्त बच्चों को लेके मैं आती हूँ खेलने के लिए भी तो मंदिर भी बहुत अच्छा दीपों से जगमगा रहा था, बहुत सुंदर लग रहा था। तो यहाँ घर वापस आ गए हैं हम लोग और कैंडल वगैरह लगा दिए हैं। तो चलिए प्रसाद वगैरह सबके यहाँ देने के बाद हम लोग यहाँ पटाखे वगैरह जलाने जा रहे हैं। तो मोहल्ले में कहते कॉलोनी में एक दूसरे के घर में हैप्पी दिवाली बोल के प्रसाद वगैरह दिया जाता है। तो यहाँ पे छुरछुरिया रोशनी इनका लुत्फ़ उठा रहे हैं और टुक टुक हमारी सो गई हैं। काफ़ी लेट हो गया था, दिन में सोई नहीं थी, बस रिद्धि, हम और मेरी ननंद और मेरे हस्बैंड। तो चलिए थोड़ा सा एंजॉय कर लेते हैं।
तो हमारे घर के पीछे साइड यहाँ सतरंगा उड़ा था तो आप लोग भी देख लीजिए नज़ारा।
तो ज़्यादा पटाखे वगैरह नहीं छुड़ाए क्योंकि टुक टुक सो रही थी, थोड़ा बहुत छुड़ाया। इसके बाद यहाँ पे ये लैंप हम लोग चला करके अपनी विशेष मांग रहे हैं। तो आ जाइए, आ जाते हैं वापस घर में और यहाँ पे डिनर में हमने बनाया है सूरन का चोखा।
मतलब जो भरता बोलते हैं, उसके बाद यहाँ पे जीरा राइस है और पूड़ी है यहाँ पे। और साथ में यहाँ में सूरन का जो ये भरता है ना, उसको भर के भी हमने पूड़ी बना दिया है। और यहाँ पे पनीर मटर की सब्ज़ी है, पनीर मटर और खीर है और बूंदी का रायता। तो ये होगा आज का हमारा डिनर। तो इतना सब बनाया है दिवाली के उपलक्ष्य में, त्यौहार में। आपके यहाँ क्या क्या बना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
राम राम राम।
तो हमारी दिवाली तो हो गई है ख़त्म और इस वक्त इनके पापा रिद्धि को समझा रहे हैं कि दिवाली के दिन पढ़ना चाहिए, है ना?
तीन बार तीन बार तीन ठीक है?
पढ़ना चाहिए कि नहीं रिद्धु?
आज सभी सब्जेक्ट उठा के थोड़ा थोड़ा पढ़ लो आप, ठीक है?
हाँ ऐसा होता है, दिवाली के दिन पढ़ा जाता है। हम लोग भी छोटे छोटे थे ना तो नानू हम लोगों को पढ़ाते थे, दिवाली के दिन पढ़ना चाहिए और कल बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए, कल परिवार।
जाओ, आप फटाक से पूरा काम। हम्म हम्म कम, जाओ।
हम्म कल बिल्कुल नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए इस तरीके से मनी हमारी दिवाली और यहाँ पे खुशबू बतिया रही थी फ़ोन पे घर से और हम भी घर पे सबसे बात कर चुके हैं।
कल नहीं पढ़ा जाता, कल सब सोते रहते हैं। हाँ सर जी।
तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा।
हो गया बढ़िया से।
आने वाले समय में और अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलेंगे और बेल आइकन हिट करना मत भूलिएगा ताकि समय समय पर आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।
चलो।
तो चलिए हो गई है रात, तो अब हम लोग जा रहे हैं डिनर करने के लिए और डिनर में दिखाया आपको कि क्या क्या बना है डिनर में।
चलो फिर भोजन वोजन कर लीजिएगा, आराम करा।
तो चलिए फिर से एक बार बोलते हैं हैप्पी दिवाली एवरीवन।
जल्दी में देखे रहे, ठीक रहा, बढ़िया रहा। अब अब करे ऊपर से ना
चलिए गुड नाइट, बाय।
वह बन जाए।